नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने चैनल स्टड़ी वाइन से ओफिशल पर तो आज का हमारा टोपिक है सविधान के महत्पूरन और नुन्चेथ मैं इस एक ही वीडियो में सविधान के जितने भी महत्पूरन अनुन्चेथ हैं सभी को कवर कराऊंगा इसलिए ये वीडियो हो सकता है थोड़ी लंबी बने पर विश्वास रखेगा जब वीडियो को पूरा आप एंड तक देख लेंगे तो आपका इस टोपिक से कोशन गलत नहीं होगा क्योंकि मैं बहुत ही systematic वेसे और trick से आपको समझाओंगा इसलिए बिने देरी किया हुए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और हम समझना शुरू करते हैं सविधान के महत्वपूरन अनुशेद के बारे में अक्सर हम क्या गलती करते हैं कि जितने भी अनुशेद हैं इनने बीच बीच में से पढ़ना शुरू कर देते हैं जिस करके यह हमें याद नहीं रहते हैं पर इस वीडियो में मैं आपको पूरा सिस्टेमाटिक विए से इसे पढ़ाऊंगा 470 हो गए हैं पर मूल रूप से यह 395 अनुशेद ही हैं कैसे क्योंकि 395 A, 395 B, 395 C ऐसे करके यह जूड़कर लगभग 470 हो चुके हैं पर हमें या रखना है कि यह 22 भाग 395 अनुशेद और 12 अनुशेद ही हैं अब हम इसके शुरूआत करते हैं तो इसके पहले हम देखते हैं कि 22 भाग है तो पहले भाग में एक सेलेके चार अनुशेद हैं और इसमें क्या है तो संग एमम उसके राज़ शेतर का वर्णन है तो जैसे आप कोई भी किताब पढ़ते हैं तो सबसे पहले उसमें क्या होता है उसके इंट्रोडक्शन होती है इसी परकार जो भारत का सविधान है ये भारत किसी भी गंतंत्र देश के लिए लोकतंत्र होती है उसकी तो जो भारत का सविधान है इसमें भी पहले इंट्रोडक्शन ही होगी भारत की तो पहले अनुशेत में क्या है तो पहले अनुशेत में बताया है कि भारत राज्यों का संग है इंट्रोडक्शन है दूसरे अनुशेत में बताया है कि नए राज्यों का परव परिवरतन किया जा सकता है मनलग किसी भी राज्य की अगर सी में है उसको बढ़ाया घटाया जा सकता है और उसके नाम में परिवरतन किया जा सकता है तो यह तीन अनुशेद आपको याद रखने हैं यह इंपोर्टन है पहले भाग में उसके बाद हम देखते हैं भाग दूस तो आपको कैसे बता चलेगा कि कौनसा अनुश्यत है तो इसे याद करने की बहुत ही अच्छी ट्रिक है तो इसे आपको कैसे या रखना है इसके ट्रिक है नाग पंचमी नाग पंचमी से आप यारा तक तो नाग पंचमी से आप इसे याद रख सकते हैं कि नाग पंचमी उसके बाद हम देखते हैं भाग तीसरा, तो भाग तीसरे में 12 से लेकर 35 अनुश्यत्य हैं, और इसमें मोलिक अधिकार, यानि कि fundamental rights का वर्नन है, तो इसके उपर मैं एक special वीडियो बना दूँगा, पूरे मोलिक अधिकार के उपर, क्योंकि काफी हो पूरन है, पर इसमें हमें इतना जानना है, कि 12 से लेकर 35 अधिकार है, उसके बाद हमें देखना है कि भाग 4A, ये काफी important है, 4 नहीं तना है, 4A, 4A और इसका जो अनुश्यत है, वो 51A, इसमें मोलिक कर्तव्य का बननन है, कि जैसे कि जो हमारा समिधान बना है, समिधान में हमारी भलाई के लिए बहुत से कानून है, पर जनता का भी तो ये फर्ज बनता है कि उसके देश के परती, तो इसलिए हमारे कुछ मोलिक कर्तव्य भी निर्धारित किया गया है, ये कहां से ले गया है, ये ये स्तरोत है जो है, ये रूस से ले गया है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया गया था, और 42 में समिधान शंशोधन के तहत, इसे शंशोधन में शामिल किया गया था, कि इसे मोलिक कर्तव क्यों, ये सब कुछ पूछा जाता है कि कि समिधान शंशोधन के तहत और कौन से समीति के सिफारिश पर, तो स्वने सिंग समीति थी और 42 में समिधान शंशोधन तो 4A के बाद अब हम आगे देखते हैं भाग 5 और भाग 6 इसको साथ ही साथ याद करेंगे क्योंकि साथ ही साथ इसको आप याद करोगे तो बहुत असानी से याद हो जाएगा मैं ट्रिक्स से आपको बताऊंगा तो भाग 5 में 52 से लेकर 151 चेद और भाग 6 में 152 से लेकर 237 यह आपको नहीं भी पताऊंगा तो काम चल जाएगा क्योंकि मियन क्या पूछा जाते हैं मैं आगे आपको बताता हूं तो भाग 5 में में राश्ट पती के बारे में बताए गया है और भाग 6 में राजपाल क्योंकि दोनों एक ही जैसे हैं केंदर में जो भूमी का पाल की होती है इसलिए मैं इसको साथ-साथ कवर कर रहा हूं क्योंकि इस तरह आप पढ़ेंगे तो आपको यादा दिर तक याद रहेगा तो राश्ट पती का सबसे ज्यादा इंपोर्ण अनुशेद बावन इतनी बार एक्जाम में पूछा कि हर बार शिप्ट में पूछ इस रिजिर्ट से में याद होगा राश्ट पति बारे में देखे जो यह दो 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 ऐसा लग जैसे किसी कर जूका हुआ गिड़ गिड़ा रहा है उप आगे आप देख रहे हैं यह 5 पांच मलब राश्ट पति जब भी आपके दिमाग क्योंकि जब भी आपको यह आएगा लग रहा है कि आगे उसके गिड़ गड़ा रहा है और माफी माग रहा है और जो पांच आपको देख रहे हैं ना बैठा हुआ है तो इससे आप पता लगता है कि जो राश्ट पति का पाद है अनुशेद बावन में यह एक ट्रीक है जिससे आप इसको याद आ सकते हैं उस अनुशे चवण में क्या है कि राश्ट पति का निर्वाचन कैसे किया जाना है यह उसमें बताए गया है अब उसके साथ हम देखते हैं राजपाल का तो राजपाल का भी आप साथ ही मियाद करेंगा बस इसमें क्या करना प्लस एक जोड़ना है तो जैसे बावन ने बावन जोड़ना देना तिरपन के आगे आप एक लगा देंगे तो यह राजपाल का पद हो गया और अनुशे देख आपको जोड़ना एक चोवण हो गया और वही एक उसके आगे लगा देना है इन तीनों से आप ये साथ-साथ याद कर रहे हैं देखा कितनी असानी तरीके से औ नो आको याद कर सकते हैं बस आपको क्या करना है जैसे आपको यह I ca semua रएगा रएगा न smile उसका निर्वाचन है, इसे आप दोनों याद रख सकते हैं, उसके बाद हम राश्पती के आगे देखते हैं कि निर्वाचन तो हो गया, और राश्पती को हटाया कैसे जाएगा, क्योंकि यह तो लोकतंत्र है, मलब यहाँ पर कोई भी सिक्योर नहीं है, हर आदमी के पीछे क कोई ना कोई बैटा है, उसको हटाने के लिए, तो अब इसमें देखते हैं अंशेद एक सट्ड, यभी कई पार पूछा किया है, महाब्योग, तो महाब्योग इसके दवारा राश्पती को उसके पस से हटाया जा सकता है, महाब्योग के बारे मैं आपको और भी बताता हू कि महावयोग किसी भी सदर में लाए जा सकता है चाहे राजसभा हो या लोकसभा हो और महावयोग लाने से 14 दिन पहले राजपती को सूचित करना पड़ता है जब भी महावयोग लाना है उसे 14 दिन पहले राजपती को यह सूचित करना पड़ता है कि भाई साब आप महावयो राजपती खड़ा हुआ है राजपती के आगे वह गिर्गिर आ रहा है कि मुझे शमा कर दो तो इससे आप याद रख सकते हैं शमादान को देश में किसी जरूरी कानून के आवशक्ता होती है तो राजपती है अब करेकि RC कानून बना सकते हैं पर मंद्डन के सिफारिश पर ही वह कानून बना सकते हैं एक दो-क यह तीन तो 1, 2, 3 सीधा ये तिनव स्टेप भटाके, सीधा ये राजपती के साइन कराके सीधा कानून बन जाता है, ये ट्रिक हो गई, 1, 2, 3, तिन स्टेप होते हैं, पहला लोकसभा, फिर राज़ेसभा, फिर राजपती, पर अध्या देश लाकर क्या गया जाता है, इसको ख़तम कर रखना है कि कोशन पूछा गया कि आगर वह सलाह देते हैं तो क्या मानने के लिए बात दें है राश्टपती तो आपको यह रायाद रखना कि वह बात यह नहीं है वह बना सुझाओ ले सकते हैं पर यह नहीं है उन्होंने कोई सजेशन दे दिस प्रीम कोर्ण ने तो yol पती तो उपराश्टपती का वनानाशे 63 में इसमें 63 में तो ऀसमें बताएं कि यह रूपराश्टपती होगा कि राज बढके सभावती की रूप में कार्य कर Hybrid करेगा तो ट peux already सवा का सभा पति होता वह जो भी उपराश्च्ट पती होता है और मैं आपको एक interesting fact बताता हूं कि जो उपराश्च्ट पती होता है उसे अपने पद के लिए कोई झाल खानी मिलती है मलगों कोई salary नहीं मिलती पर जो राजसभा में वो सभापती के रूप में कारे करता है उसके लिए उनको वेतन मिलता है यह आपको याद रखना है तो हमने राजपाल देख लिए राशपती देख लिए अब हम देखें कि प्रधान मंत्रियों के मंत्री यह साथ हम कवर कर रहे हैं यह होता है कि स्ट्रमाटिक वेसे पढ़ना जिससे आप अनुशेदों को काफी ज्यादा देर तक याद रख सकते हैं तो हम देखते हैं प्रधान मंत्री तो सबसे पहले हम देखते हैं अनुशेद 74, 75, 76 यह तिनों प्रधान मंत्री से रिलिटीड हैं तो इसे आप क्याद कैसे सकते हैं कि पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो प्रधान मंत्री होते हैं अनुशेद 74 में जो मंत्री मंडल होत प्रदान मंत्री होता है तो 74 75 लगाता रही है और 75 के बाद हम देखते हैं 76 महान नियावादी के ओन होते हैं तो राश्टपती द्वारा महान नियावादी की न्यूकती की जाती है महान नियावादी एक oredかकर होता है मandeलब कि सीधया शब्दों में आपको बताओं तो यह कानूनी विशेशक होते हैं जो भारा सरकार को कानूनी सला देते हैं तो जैसे राश्पती सुप्रीम कोर्स सला लेते हैं इसी परकार महानिय नियायवादी होते हैं जिन्हें राश्पती नियुक्त करता है पर जो सिफारिश होती है मंदल मदल प्रधान मंत्री के सिफारिश पर ही राश्पती नियुक्त मंदल सेम तो सेम इसको याद करने के ट्रिक भी एक ही है देखिए कैसे जैसे मैंने आपको वहां पर राश्पति राजपाल में क्या बता था एक जोड़ना है यहां पर एक घटाना है जैसे 74 है क्योंकि आगर आपको देखे जाए प्रधान मंत्री की पोश्ट बढ़ी है तो 163 आ गया ऐसे आगे 75 में करना है तो 164 आजएगा शेतर में भी करोगे तो एक्सवट्व पैसर इन तीनों से आप इन तीनों को याद कर सकते हैं जैसे राजपाल प्रधान मंत्री का याद किया तो मुख्यमंत्री का याद कर लिया मंध्री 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 मंध्र सान मंत्री और मुख्य मंत्री तो हमने देख लिए अब हम आते हैं संसद पर क्योंकि कानून कहां पर बनेंगे संसद में तो यह तो आपको याद यह होगा क्योंकि काफी important है आपने याद कियी होगा संसद का जो वर्णन है अंचेद 89 में है मुख्य मंत्री को किया मोट मंठर्ज स्टेप उपर होता है मुख्य मंत्री हूं ड्न विदान मंत्री को किया जैसे हमने प्रधान मंत्री मुख मंत्री को किया लंग को प्रधान मंत्री किश्टेब उपर होता है मुख मंत्री नीचे उस परकार केंद्री तो उपर है ना और राजे नीचे तो इसको भी देखते हैं लोग सभा लोग सभा 81 सभा यह हमको 11 घğटा देना है एक मेंग गये जीरो आठ में सेगे शाथ और अगे हम गटा या लगा देना 170 तो वहाँ पर लोग सभा यह पर विधान सभा इसको भी आब याद कहा सकते हैं तो विधान सभा के बाद यह है विधान परिशت ही हesteem हम अलां चेवल 6 राजों में हम है यह ले लिए पंधाऊ बोटाओ कि विधान परिशत किन जुकाम तो इसके ट्रिक है इसके ट्रिक है TB जुकाम इससे आप याद रह सते हैं कि कहां कहां पर duda IPO फोलानपरिश्ट है T से जैसे न जो गए तिलंगाना लूट बिहार जैसे जम्मू पहले था लेकिन आप जब स्याइठ शाषित बन प्रदेश बन गया है धिन्थान परश्य खतम कर दी गए और यह पूशा जाता है कि किस राजिमे विभान परश्यद खतम कर देगा है यहां दखेगा है तो केंदरॉटर्ष बन गयाना तो कि रहा है ट्रीक ट्रीक है इसलिए मैंने आपको पूरा बता दिया पर आपको यह भी होता होना चाहिए कि यह अब खत्म हो चुगा पर्राश 6 तो मैंने आपको विधान परिशद भी बता दिये कई भी पूछ जाते हैं तो हमनें संसत क्विक अपो फोर कर लिया कुछ और विधान मन्डल विधान के फिरिप रहन के कि it 은 वोटिंग हो रही है और जो वोटिंग है वो बराबर हो जाए यानि कि निर्ने ना हो पा रहा हो तो समय क्या होता है कि अध्यक्ष महोदे अपना निर्याग मत देंगे तो अध्यक्ष महोदे जिस पर अपना मत देंगे उसे पारित कर लिए जाएगा सब्सक्राइं है om तो अंशेद 108 में सहयूगता दिवेशन कब बुला जाता है मैं आपको बताता हूं मालीजी लोगसभा में कोई चीज में बील पर बहस चल रही है और कोई निन नहीं लिया जा पा रहा है तो क्या किया जाता है कि लोगसभा भी बील बाटका वड़ा है और राजयसभा भी 177 अब क्या रखने है 110 में धनादिवेशन और 117 में वित्विदेख इसको धन विधेख भी कहते हैं धन विधेख और वित्विदेख यह काफी कर्मिजिंग है धन विधेख और वित्विदेख कई बार पूचे गए हैं मतलब इसके पूछा क्या जाता है इसकी डेfinition किरिया को धन विद्यक केते हैं महला सरकार के धन जुटाने की परकिरिया को धन विद्यक केते हैं और जुटाए हुए धन को विकास पर खर्च करने की परकिरिया को वित्य विद्यक केते हैं यह सरल शब्दों में हैं और आप मैं आपको थोड़ा और इसको डिफाइन करूं जो बिल पेशके जैका में उससे धन्य में और जोगाने के लिए राइने का उसके पहलेद्सित का इसके ड़ना में 111 बजट बारा चौके 24 राइमिंग से आप जाता है 12 बजट 12 बजट दो बार बोलेंगे आदा गाई अब आपको बजट पता ही होगा कि एक साल का पूरा जो लेखा जोखा होता है सरकार की आहां पर खर्चिक करेगी कहां से इंकमाई कि सब बजट में पेश किया जाता है बजट 12 के बाद है 1616 तो जब सरकार बजट पेश करती है तो कई कुछ खर्चे उसमें रह जाता है जो कुछ खर्चों का वर्णाइन है यह तो नहीं करेगी बाद में एक साल के बदफिर बजट आएका तब पेश करेगी बीच में बजट से नहीं होता उसके बीच में अलग स प्रधान मंतरी मुख मंतरी राजपल उपराजपल सब कवल कर लिए अब हम आते हैं सुप्रीम कोड हाई कोड पर संसद भी हो गया कवर इस प्रकार आपको है पड़त जाना करम वाइज इससे आपको याद हैंगे अब सुप्रीम कोड और हाई को देखते हैं तो 124 में सुप् से रिलेटर में पहले उठाए हैं 124 131 और 148 पहले सुप्रीम कोड का गठन होगा इस उप्रीम कोड की क्या पावर है कहां कहां उसका अधिकार शेत्र है और 148 में है क्या की न्युक्ति तो क्या क्या होता है क्या की फॉल फोर्म है चलता है जैसे 2G घुटाल होगा जो भी घुटाले में स्पेक्ट्रम घुटाला हुआ यह कैग ही रिपोर्ट अपनी पेश करती है उसी द्वारा यह सब उजागर होता है कहां पर कितना घुटाला हुआ तो और इस समय अगर मैं आप सब पूचू कि क्या कौन है हमारी कंट कंट्रोलर और अल्टर जर्नल कोन है तो गिरीश चंदर मुर्मु जी है कि यह भी या रखना उसके बाद हम देते हैं हमने स्प्रीम कोट देख लिया एक दो चार और दो एक चार हाई कोट है एक दो चार सुप्रीम कोट है और दो एक चार ऐसे आप पढ़ेंगे तो याद दढ़ेगा दो तीर बार वीडियो को देख लेना आपको पूरा कभी भूलेगा नहीं तो अनुशेद 2-1-4 कि इसने बताएगा कि राज में एक हई कोट जरूर होगा और अनुशेद 2-6 में बताएगा है कि हाई कोट का गठन करना है पहले बता है कि राज यों के लिए तो दो सव उन्चास में क्या है कि राज सूची विशय पर कानून बनाने की शक्ति तो मैं आपको बताता हूं कि राजी-शूची मतलύ है कि वह विशय जिस पर राज कानून बनाता है राज सूची विशय होते हैं । विदान मंदल में सकता है नहीं चैंदर के राजी कानून बना सकती है यह an चानुप में रखा गया है कि जो कुछ वीषें है जिसपर केंदर भी कानून बना सकते हैं खर suspects क्या है कि अपात काल्य मुझा बनाना दॉस बूप कानून बनानी की शक्ति किंद्र के पास है तो दोने या रखे गाए 249 और 250 250 में अपार्थ काल के दोरान और 249 मलब normal time पर उसके बाद देखते हैं 262 कई भार यह पूछा गया है नदी जल विवाद नदी जल विवाद का वरनन किसमें 262 कई बार आप देखते हैं कि दो राजों के बीच में नदी के जल पर विवाद हो जाता है जैसे कि कोई भी नदी है यह तो नहीं देखेगी यूप 262 में वर्नन किया गया है 262 और 262 और 263 आपको साथ मियाद रखने है 262 में क्या है अंतर राजय परिशद मतलब अंतर राजय विवाद इसमें है कि दो राजों के बीच कोई विवाद हो जाए तो इसे कैसे सुल जाना है और उसमें संसत कानून बना सकती है याद रखना इ केंदर और राजयों के बीच जो करका वितरन करना है जो टेक्स है उसका वितरन करना है केंदर और राजयों के बीच में इसमें 15 वित आयोग चल रहा है याद रखेगा और जो 15 में वित आयोग है इसके अध्यक्ष कोन है तो इसके अध्यक्ष है एंके सिंग इंपोर्णर एक IPS और एक IFS और ज्यादा जोर देना IFS पे क्योंकि यही पर आप से गलती होगी क्या गलती होगी कोशन यह आया था कि अखिल भारतिय सेवा में निमन लिखित कौन से सिवाई आती हैं तो आपको चार ओप्षन दिया होगा एक IPS एक IFS और IFS दो बार दिया होगा बना फूल होगी एक IFS की फॉलम होती है Indian Forest Service और एक होती है Indian Foreign Service तो यार रखें कि जो यह वाला IFS है उसमें है Indian Forest Service कौन सा वन विभाग वाला तो यह बहुत है है कोशन भी पूचा गया इसलिए मैं आपको बता रहूं कि जो अखिल भारतिय सिवा में जो IFS आ रहा है यह Indian Forest Service वाला है ना कि Foreign Service वाला यह आप याद दखेगा उसके बाद आते हैं 315 तो संग एम राज के लिए लोक सिवा योग मलब कि जो UPSC के संग के लिए मलब केंद्र के लिए और राज के लिए PCS कई राज में इसका प्रणाव भी जरूरी है तब यह सब चुने जाएंगे तो निरिवाचन नयोग तो अंशे 324 के तहट निरिवाचन नयोग का गठन किया गया अंशे 343 के ताइद हिंदी जो हमारी है राजभाश्य है और कौन सी लिपी तो दिवनागरी लिपी है उसके बाद यह है सबसे मोश्य पूर्ण अपातकाल हर बार पूछे जाते हैं एक्जाम में और तीनों याद करने भी बहुत ही सरव हैं 352 उसमें 456 उसमें 456 चार चार सा विद्रों हो जाए पूरे अपने भारत में देश में आंत्रिक विद्रों बड़े पेमानी पर हो जाए तब राष्ट्रिय पातका लगा दिया जाता है गांदी के समय भी लगा था एमर्जेंसी लगी थी ना तो जब देश में दूसरे देशे जा तो युद्ध हो रहा हो जैसे चाइना के साथ उसमय एमर्जेंसी लगी थी यहां पूरा आंत्रिक विद्रों हो गया हो बड़े पेमानी पर तब राष्ट्य पातका लगता है और 356 में क्या है राष्ट्रपति शाषन जब किसी राजी की मलत संस्कतिय विवस्था पूरी खतरा खत्म हो जाए तो जाँ नहीं पर राष्ट्रपति शाषन लग जाता है और किसी राजे की सरकार भी गिड़ जाए और जब अधर चुनाओना तब यहां को पता है राष्ट्य बकार्थ Link विश्था बहुत खराब हो जाए तब वित्य अपातकाल लग जाता है पर याद रखेगा अभी तक भारत में एक भार भी वित्य अपातकाल नहीं लगा है तो आपसे कोशन पूछा जा सकता है कि बताइए कि निमा लिकित में इसे कौन सा पातकाल अभी तक नहीं लगा है तो याद रखेगा 360 म बहुत बार लग चुका है और राष्ट्रिय पातकाल भी लग चुका है लेकिन अभी तक वित्य पातकाल नहीं लगा है उसके बाद हम सकते हैं कि सम्धान तो बन गया लेकिन समधान में शंशोधन भी होना जरूरी है कि नए अगर मालों कोई कोई बदलाव करना है वह भी तो जरूरी है और मैंने पीसे पछली वीडियो में जो का राश्रपती के अंदर कुछ था कुछ मुख्य मंत्री के यह कुछ बच्चे हुए थे और यह पूछे गए इसलिए मैंने इसे अलग अक्से गवर कर लिए बस लाश्ट ही है तो अंशे 17 में आज परिश्टा का अंत मिलब कि छुवाचूत का अंत यह किसमें है अंशे 17 में सब्सक्राइब करने के लिए इससे आपको याद रहेगा 29 के बाद चालिस में कहा कि पंचायत राजपनाली इसका वर्ण अंशेद 40 में है अब लाश्ट में देखते हैं अंशेद 32 मोश्ट इंपोर्ण है क्यों मैं को बताता हूं अंशेद 32 के पहले जयान लेते हैं तो सविधान सविधानिक उप्षारों का अधिकार और इसे हाट एंड सौल ऑफ इंडियन कॉंसिटूशन भी कहा जाता है हाट एंड सौल ऑफ इ मोलिक अधिकारों का हनन हो रहा इसलिए इसे हाट एंड सौल ऑफ इंडियन कॉंसिटूशन कहा गया है किसे अर्टिकल 32 तो यह वीडियो आज यहीं पर खतम होती है कैसी लगी आपको यह वीडियो कोमेंट सेक्शन में जुरूर बताना धन्यवाद